दोस्तों अगर आपको मुवाइल रिपेरिंग के काम इंट्रेश्ट है और आप मुवाइल रिपेरिंग के काम सिखने चाहते हैं तो जलदी से चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे क्योंकि हम इसी तरीक्ति का वीडियो बनाते रहते हैं मुवाइल रिपेरिंग हाट्वेर सब्सक्राइब करता हूं और करता रहूंगा तो अगर आप इंट्रेश्टेट हैं तो जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लिए तो कैसे आप लोग वह एच्छे होंगे मैं हूँ आज में लेका हूँ आपके लिए वन प्लॉस नॉड है इसका बैग ग्लास अगर टूट गया है और बैग ग्लास आप चेंज करना चाहते हैं तो इस वीडियो के जरीए बहुत ही असानी तरीके से आप अपने फून का बैग ग्लास चेंज कर सकते हैं वान प्लस नोड का करना चेंज करना चाहिए तो प्लिस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजेगा इससे हमा आपके लिए बनाते याद रखेगा दोस्तों यह वीडियो हम सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बनाते हैं तो इस वीडियो से आपको जरा भी लाब हुआ है जरा भी तो प्लीज इस चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लिजागा और आप अपने दोस्तों से भी जरूर कर वाएगा तो चलते हैं से चेंज करना चाहते हैं तो इस वीडियो की जरीए बहुत ही असानी तरीके से आप अपने फॉन का बैक ग्लास चेंज कर सकते हैं चलिए स्टेप बेस्टेप में वीडियो को बताऊंगा असानी से आप अपना फोल्डा बैक ग्लास चेंज कर सकते हैं आपको एक ग्लू की इसे टिंट करके निकाल सकते हैं हम इसे तो या क्या लुकना पड़ेगा दो मिनुट बोलना मुद्ध रुकना पड़ेगा थोड़ा जड़ा पांच मिनट उजे बस एक मिनट थोड़ा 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 अब यह जो आपको अब आपको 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 आपक ऩार्ड़ल प्रप्राइब लादब है आज़ी आज़ा है आज़ी आज़ा देख सकते हैं यह निकल गया अब मैं बताऊंगे इसका ग्लास अब कैसे चेंड कर सकते हैं पेलीस को अच्छे से सफाई कर लिजेगा ठीक है जालस अब कर वेलिए टूप हैं पूलिए कि झालस उड़ सकते हैं इसकते हैं इसकते हैं आज़ा हैं आज़ा प्रिध कि आझे सकता है चिल स्ट्सक्राइब का पादिया के अब रादे भी यूजय जाओने आपे पाता हिसे जादे हो अब चारीटी आप लिडाया लिएकरिये सुष्छी जाता हुश्छी तो दोस्तो अब मैंने इसे साफ्ट कर लिया अब हम इसमें ग्लू लगाएंगे तो दोस्तो देख सकते हैं यह आपका टुटा हुआ ब्रोक्टिंग ग्लास है और यह मैं नया ग्लास लिक्या है अब हम क्या करेंगे इसका ग्लास लगाएंगे तो इस ग्लास लगाने के लिए हमें ग्लू लगाने के जरुवत पड़ेगी पहले तो सबसे पहले हम क्या करेंगे अब हम इस टिकर निकाल देंगे अब हम निकालने के बाद हम क्या करेंगे इस पे पर ग्लू भी लगा देंगे अठीक है अच्छे से सफाई करने के बाद एक बार हम इसके ग्लू दोड़ा देंगे हलके हलके अब हम क्या करेंगे अब हम इसको ऐसे डगा देंगे अब हम इसमें रबर लगा देंगे इदर बढ़ लगा देंगे अब हम इसको दो गंटे के लिए छोड़ देंगे ताकि अच्छे से चिपकट है अच्छे से लग गया है आधने वाल वाल था यह नयवाल यह इसके उपर अभी पनी लगा हुँ है पन्नी में बाद भी नहीं करूंगा थेंक्स फर वाचिंग इस वीडियो थेंक्यो सो मच